नवस्कार साथियों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल के एंसी कुसूमनेट क्लासेज में तो वैसे साथ ही जो हमारे चैनल पे पहली बराये हैं सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे साथ में वेल आइकन को प्रेस कर औल नोटिफिकेशन का बटन क्लिक कर लिजे ताकि अगली बार कोई भी वीडियो डालूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपकी तयारी और बेहतरी तरीके से संभव हो सके जो साथ ही हमारे चैनल पर पहली बार आये हैं उनको मैं बता दूँ यहां पर हम लोग यूजी सी नेट जे आरेफ की तयारी इतिहास विशय के साथ करते हैं यदि आप किसी अन्य सब्जेक्ट के साथ यूजी सी नेट की तयारी कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल के साथ पेपर बन की तयारी के लिए जूड़ सकते हैं ध्यान रखिएगा मैं आपसे किसी भी तरीके का कोई ना फील लेता हूं ना किसी तरीके की कोई आकांशा है बस आपका रिजल्ट हो जा यही मेरी तमन्ना है रिजल्ट हो जा तो एक वार आप हमें बता दीजेगा कि आप नेट कर गए हैं तो चलिए फिर आज के लिक्चर के शुरुआत करते हैं मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी और यदि नहीं चल रही है तो आप अपनी तैयारी को बेहतरीन तरीके से जारी रखिए और ध्यान रखिएगा कुछ ऐसे भी द्यारती है जो मैसेज किये थे कि आप पैसा लेंगे अब या फिर बीच में पढ़ाना आपने छोड़ दिया है तो देखिए साथियों इस तरह की कोई भी बात नहीं है दरसल पिछले दो-तीन दिन से हमारी तब्यत सही नहीं लग रही थी और मेरे पैर में दरसल मोच आ गया इस वजह से मैं आज मैसेज ना करें और वह बिल्कुल ही गलत मैसेज था कि मैंने पढ़ाना छोड़ दिया या फिर पैसे वैसे लूंगा यह सब बकवास की बाते हैं आप अपने पढ़ाई पर ध्यान दे तो ज्यादा बेहतर होगा तो चलिए फिर आप कामना करें कि मैं स्वस्त रहूं स्वस के साथ की थी जिसमें हम लोगों ने बाते की थी मुख्य तोर पर अस्टोनेज के बारे में सोर्सेज के बारे में उसके बाद बुद्ध एवं जैन के बारे में बाते हुई थी फिर हम लोगों ने बात किया था मगद महाजनपद के बारे में मगद महाजनपद के बारे में लोगों ने चर्चा की थी मौरेंड डायनिस्टी के बारे में आपको पता होगा कि मगद महाजनपद ही आगे चल करके मौरेंड डायनिस्टी का रूप लेता है ठीक है तो उसके बाद हम लोगों ने मौरेंड डायनिस्टी पे बाते की थी और लगबग मौरेंड डायनिस्ट सबसे जदा सवाल कहां से पुछे जा सकते हैं और कहां पर ढेफ्स है कहां पर इमानदारी है यदि आप हमारे इमानदारी दिखते है तो आप हमारे चैनल के साथ बेश्चक जूड़िए और अपने धोस्तों कहẽ हमारे चैनल के साथ जोड़िये ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले और ज्यादा एनरजी मिलता है तो मैं और ज्यादा उर्जा के माधम से काम करता हूँ तो चलिए फिर आज हम लोग अपने लेक्चर की शुरुआत करते हैं देखे लास्ट के लेक्चर में हम लोगों ने समुद्र गुप्त पर बात की थी तो समुद्र गुप्त बाले लेक्चर को आपने नहीं देखा है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाएं या फिर आप य चल रहा हूं कि आपने उस लेक्षर को देख लिया और आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं समुद्र गुप्त के बाद कौन सा शाशक आया यानि कि उसके बाद कौन सा साशक जो था गुप्त बंस के गद्दी पर बैठा तो देखिएगा समुद्र गुप्त के दो बेटे होत आते हैं कि जब भी हम लोग किसी राजा के बारे में पढ़ेंगे या फिर सभेता के बारे में पढ़ेंगे या फिर आप वन्स के बारे में पढ़ेंगे तो हम लोग उसके मुखे तोर पे छे आयाम के बारे में चर्चा करेंगे कौन-कौन आयाम एक तो हमारा एकोनमी का हो उस समय महिलाओं की स्थीती क्या थी। ठीक है वुमें कंडिशन क्या थे। उस समय यह browse यानी दास थे तो उनकी क्या स्थीती थी। क्रिशक बर का क्या स्थीती था एगरी कल्चिरल क्लास था। उनका क्या स्थीती था। बैदेसिक संबंध क्या थे इन तमाम चीजों के बारे में चर्चा करते हैं लेकिन आज हम लोग जिस साशक के बारे में पढ़ने बाले हैं उनके बारे में कुछ ज्यादा विस्तार से बाते नहीं होंगी क्योंकि उनको इतिहास में नगर्ण माना गया है लेकिन समुद्र सेकंड विक्रमा दित्ती के बीच में एक गप आता है और उस गयप को पाटने में एक नए शार्चक का नाम आता है जिसका नाम एक राम गुप्त ठ्यान रखिएगा समुद्र गुप्त के रसल दो बेटे हुए थे हैं समूदर गुब्त के दो बेटे खकर समूद्र के फादर थे ग्याजन को आप चैंद्र गुप्त दित्य विक्रमा दित्य के नाम से जानते हैं जो आगे चल करके महरोली लौह अस्तंभ अभिलेख जारी करवाते हैं जो आज के बर्तमान के दिली के कुतूब मिनार के बगल में अभी भी लोकेटेड है तो यदि आप दिली में रहते हो तो आप उसे देख भी सकते हैं यदि आप कहीं और रहते हैं और आप कभी दिल्ली आएं तो आप उसे जाकर देख सकते हैं वह अभी भी वैसा ही है जैसा कि जब जारी करवाया गया था जैसा था वैसा आज भी बिल्कुल हूब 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 है तो चलिए फिर आज हम लोग राम गु से प्राप्त होता है यानि कौन-कौन से सोर्सेज हैं जो राम गुप्त के बारे में बताते हैं कि राम गुप्त नामक भी कोई शाशक हुआ था ठीक है धियान रखिएगा राम गुप्त के वल हमें पढ़ना इसलिए इंपॉर्टेंट है ताकि आपको गैप बीच में समझ मे आ सकें आखिर यदि मैं समुद्र गुप्त के बार डायरेक्ट चंद्र गुप्त सेकंड बिक्रमा दित्ति को शुरू करता तो आपके मन में सवाल उट सकता था कि आखिर बीच के फेज में फिर क्या हुआ तो इसलिए बाकी लोगों की तरह मैं आपके साथ करूंगा नहीं क्योंकि हम इमांदारी के साथ मैं आपको पढ़ाता हूँ और मुझे पता है कि यदि आप इमांदारी के साथ नहीं पढ़ेंगे और आप डिटेल में विस्तार से चर्चा नहीं करेंगे तो फिर आप नेट जारिफ का सपना आप उसको तोड़ लीजे तो ज्यादा बेहतर होगा इसलिए आप डिटेल में पढ़िए और देर लगेगा लेकिन आराम आराम से चलिए फिर चर्चा करते हैं राम गुप्त के अध्यन के सोर्च के लिए देखिए सोर्सेज में मुखी तोर पे तींतरह के सोर्सेज होते हैं को पता होना चाहिए पहला है आर्कियोलोजि मानते हैं कि राम गुप्त नामक शाशक हुआ था और कई हिस्टोरियन हैं जो नहीं मानते हैं कि राम गुप्त नामक शाशक हुआ था ठीक है कौन-कौन है और कौन-कौन नहीं मानते हैं उन इतिहासकारों के बारे में भी चर्चा करेंगे ठीक है तो मुखी तोर पे हमारे साहित्य लिखा है किताब लिखी है हो ऊह सारे के सारे लिट्ररी सोर्स के अंत्रज़कें दरकाउंट्ट कियا जाते हैं समय के जो कोई मुखे तोर पर मोनूमेंट्स हैं इंसक्रेप्शन उसके बाद शिला सबसे पहले स साहित्िक बारे में मैं करते हैं नगा एक वार देखिए मैं आपको मैं आपको देवंगा आपको लिए अप हमारे तो आप हमारे facebook के साथ जूड़ सकते हैं अमरीत राज के नाम से मैं facebook चलाता हूँ ठीक है और मेरा नाम ही अमरीत राज चलिए फिर तो अध्यन के स्वर्स में अधी literary source की बात की जाए तो राम गुप्त के अध्यन के लिए जो literary sources हैं उसमें पहला नाम है देवी चंद गुप्तम ठीक है यह किताब का नाम है यह कन देवी चंद गुप्तम दरसल एक नाटक है और इसके लेखक का नाम है बिशाख दत देखिएगा आप प्रिवियस एर के सवाल उठाएंगे तो आपसे पूछा जाता है एक तरफ किताब का नाम दिया रहता है और दुसरे तरफ लेखक का नाम दिया रहता है इसलिए आप या बानभट ठीक है बानभट कौन था हर्ष बर्धन का दरवारी कभी था और उसका दोस्त भी था ठीक है उसी ने हर्ष चरित लिखा था और हमने आपको बताया था चरित का अर्थ क्या होता है चरित का अर्थ होता है साथियों प्रसंसा में लिखा गया उसी तरह से मैंने बत तो उसमें देखिएगा कि सिर्फ एक देख्ति को नायक के तोर पे दिखाया गया है तो चरित और प्रसस्ती में बेसिक अंतर यही होता है उसके बाद देखिए अगले सोर्ज के रूप में हमारे पास है काब बेमीमानसा स्रिंगार प्रकाश उसके बाद है मुजमल उत्त लिखक हैं राजाभोज और मुझमल उत्तावारी के लिखक हैं अबुलहसन अली इसके अलाबा एक और व्यक्ति हैं जिन्हों ने हर्षचरीत पर एक टीका लिखा जिनका नाम है शंक्रार्रे शंकरार्रे ठीक है निख लिखने हर्षचरीत पर टीका लिखिए ती यह भी देखिए दरश राम गुब्थ के बारे में हमें सूचना प्रदान करता है तो आएए इक कए करके देखते हैं कि आखिर इन तमाम स 나중에 हम किनकिन प्रकार की सूचना प्राप्त होती है क्या तो एक करके करेंगे सबसे पहले हम लोग बात करते हैं देवी चंद गुप्तम विशाख दत के बारे में इससे हमें क्या जानकारी प्राप्त होती है तो देखिए इसमें दरसल एक नाटक का उलिख किया गया है और देवी चंद गुप्तम जो है अपने आप में एक नाटक है ठीक है लेकिन यह नाटक अब मुल रूपन के रूप में आपको मिल सकता है इसकी रचना रामचंद्र और गूर्ण और रामचंदर ने ठीके जिदि आप देखोगे कि इसका जो एक ह levy तोіш इस पर बहुत फोकस किया था लेवी ने भी इस पर काम करने की कोशिश की थी हलहाँ कि उन्होंने जादा काम नहीं किया था ठीक इसमें जो नाटक में बताया गया है उससे हमें पता चलता है कि राम गुप्त बहुत ही कायर था ठीक है बहुत ही कायर था कायर का मतलब का होता साथ ही हूँ बहुत ही कमजोर था और बताया जाता है चुकि आप देखोगे कि गुप्त डैनिस्टी का प्रारंभिक इतिहास दे थोड़ा साप इसको इंट्रेस्टिंग वे में समझने की कोशिज करें और दरसल या हिस्टोरिकल है ठीक है एक बार हुआ क्या था कि शको का आकरमन हुआ ठीक है उस समय आपको पता होना चाहिए कि शक डाइनिस्टी जो है वह इसके कॉंटेंप्ररी शाषन कर रही है तो शक अपनी पतनी धुरूब देवी ठीक है उसकी पतनी का नाम था धुरूब देवी को भेजना था कहां शको के दरबार में क्योंकि वह हार चुका था तो उसी के समय रामगुप्त का भाई रहता है छोटा भाई जिसका नाम है चंद्रगुप्त सेकेंड जिसको आगे चलकर कर भेज कर मैं खुद जाऊंगा अशारी पहन करके और फिर वहाँ पर सारी पहनकर वह खुद जाता है और फिर शकों से वह लड़ाई लड़ता है और शकों से जब वह लड़ता है और फिर वह शकों को पराजित कर देता है इसलिए आप देखोगे कि चंद्रगुप्त सेकंड बिक्रमा दित्त को शकारी भी कहा जाता है शकारी नामक उपाधी उन्होंने धारन किया था तो यह उनकी उपाधी थी किनकी चेंद्रगुप्त सेकंड बिक्रमा दित्त की तो जैसे ही वह युद जित्ता है शकों से तो उसकी लोग प्रियता बढ़ने लगती है उसकी पब्ल विक्रमा दित्यों को राजा बनने की तो राम गुप्त एक तरीके का कलंक था था तीक है उसके बारे में यहां पर नाटक में लिक्ष किया गया है उसी के साथ साथ जो राज सेखर हैं जिन्होंने जो काप मीमान सा लिखी है उन्होंने भी श्रम आदमी था उन्होंने अपनी पत्नी को दाउंपे लगा बेज रहा था लेकिन खुद लडने नहीं गया ठीक payment को शर्म को अन्होंने पुकारा है उसके अलावा और बात की जाए बानभट की तो बानभट ने भी इसके बारे में चर्चा की है और बानभट में यह बताये गया है कि जो शको और शक और पिर राम गुप्त के बीच की जो लड़ाई है वह कार्ती कैपूर में हुआ था जगह का नाम याद रखिएगा आगे भी इसमें हम लोग पीडियेप में मेंसन किये हैं फिर भी यहां पर ध्यान रखे कार्ती कैपूर ठीक है उससे किसे जानकारी मिलता है हर शरित है उसके अ अलावा यदि और बात की जाए जैसे आप देखेंगे कि स्रिंगार प्रकाश है एक हमारे पास जोकी राजा भोज के लिखी हुई है तो उवह खुद राजा भोज एक सम्राठ थे आपको पता होना चाहिए इसलिए इनका नाम भी है राजा भोज तो इन्होंने भी अपने काब बिनाटक स्रिंगार प्रकास में राम गुप्त के बारे में बताया है उसके लाबा अबुल हशन हली ने भी अपने किताब में मुझमल उथ तवारिक में इसकी चर्चा की है तो देखिए इन तमाम साहितिक स्रोतों से राम गुप्त के बारे में पता चलता है उसके बा का नाम लिख लिए चार अभिलेख हैं इस दौर के पहले का नाम है संजन का लेख कामबे का लेख तीसरे का नाम है सांगली का लेख और चौथे का नाम है दुर्जन पूर का अभिलेख इसको विदिश्टा काभी अभिलेख कहा जाता है तो देखिए फुरुआत के जो तीन अभिलेख हैं संजन अभिलेख हों या कामबे अभिलेख हों या सांगली अभिलेख हों यह दरसल इसमें भी उसी घटना की चर्चा की गई है जो देवी चंद्गुप्तम नामक नाटक में की गई थे और यह तीनों का तीनों जो अभिलेख है वह राष्ट कूट बंस का है ध्यान रखिए आप से सवाल पूछा जा सकता है संजन अभिलेख कामबे अभिलेख सांगली अभिलेख तीनों के तीनों राष्ट कूट बंस का अभिलेख है लेकिन चर्चा इसमें किसकी की गई है गुप्त बंस के शाषक राम गुप्त की जो की चंद्र गुप्त सेकंड विक्रमा दित्ति का बड़ा भाई है ठीक है संजन लेक जो है संजन लेक के बारे में आप लिखें थोड़ा सा संजन लेक दर असल रास्ट कूट बंस का एक हुआ जिसका नाम है अमोग बर्ष प्रथम ठीक है अमोग आप लिखते चलें अमोग बर्ष प्रथम और अमोग बर्ष प्रथम का फेज है 871 AD ठीक है मेरा पेन थोड़ा खराब हो गया इसलिए ठीक से चल नहीं रहा है आप लिखें अमोग बर्स प्रथम और यह 871 AD का है और इसके अभिलेख में राम गुप्त के बारे में चर्चा की गई है उसके लाबा और अभिलेख की बात की जाए जैसे कामबे अभिलेख है तो कामबे अभिलेख का टाइम फ्रेम है 930 AD ठीक है 930 AD और तीसरे अभिलेख है जो हमारे पास सांगली का अभिलेख हुआ है 933 AD का ठीक है 930 930 हो गया यह और 933 सांगली का ठीक है टाइम की बात की जाए तब यह दरसल रास्ट कूट बंस का ही एक साशक हुआ एक का नाम है गोविंद चतूर्थ और दूसरे का नाम है दूसरे का नाम नहीं एक ही का नाम है गोविंद चतूर्थ और दूसरे का नाम भी गोविंद चतूर्थ यानि की कामबे अभिलेख और सांगली अभिलेख दोनों का दोनों गोविंद चतूर्थ का लेख है ठीक है ग आगला जो हमारे पास है है दोरजनपूर और वी दिश्या मध्धि पर देश सबीन के रहां से भी तेम प्राप्ण हूं मृति हुई लिख लिजेगा विदिशा से तीन जैन मुर्तियां मिली हैं उनके चोटी पर तीन अभिलेक हैं और उन तीन अभिलेक में महराजा धिराज राम गुप्त की चर्चा मिलती है और यह भी पता चलता है कि राम गुप्त दरसल जैन धर्म को मानने वाला ब्यक्ति था ठीक जैन ध प्रमेश्वरी लाल गुप्त ने जब रिसर्च किया तो उनको चाह सिक्के ऐसे मिलते हैं जिन में से एक पर राजा का पूरा नाम है राम गुप्त और बाकी सिक्कों पर उसके नाम के कुछ अक्षण हैं जैसे राम, मगु, गुप्त, इत्यादी और इसको आप पढ़ भी सकते हैं आपके पास अबिलेबल है दिया आप एंसेंट हिस्ट्री पर रिसर्च कर रहे हैं अर्केयोलोजी पर तब उसमें आप इस पर काम कर सकते हैं इसमें डीटेल में सोर्सेज उपलब्ध हैं आप इसको अराम से पढ़ सकते हैं ठीक है उसके अलाबा आप देखोगे जर्नल ऑफ नियुमिस्मेटिक सुसाइटी ओफ इंडिया और उसके खंड बारा की पेज नम राम गुप्तिया राम या मगू उसी के अधार पयह निस्वर्ष निकाला गया है कि इसका जो सामराज विस्तार है वह बीदेशा तक था चलिए इसके अलाबा यदि और बात की जाए तो मध्य परदेश में ही एक इन्वसिटी है जहां से दुनिया में के सबसे बड़े फि से राम गुप्त के सिक्के प्राप्त किये हैं और सिक्वों पर सिख है किसका सिनिक तका और गरूर का तक पास्ति जानकारी झाला जाता हैं कि हैं चलिए दो तो इसके बारे में बाते हो गई ध्यान रखिएगा नाम जरूर याद रखना साथियों बार बार बोल रहा हूं अच्छा यदि आप से सवाल पूछा जाए कि पहली बार जब यदि राम गुप्त के इतिहास सिक्ता के बारे में किसी को पता चला कि हिस्टोरिकली कोई राम गुप्त के नामक शाशक हुआ इतिहास में तो उसके बारे में किसने पता लगया था उनका नाम है राखाल दास बनर जी जिनको आप आरडी बनर जी के नाम से जानते हैं तो राखाल दास बनर जी ने पहली बार राम गुप्त को इतिहास में जगह द ठीक है लिखियेगा है मनींद रचंद्र नंदी भ्याख्यान माला ठीक है और इसमें दरसल इन्वाइट किया था राखाल दास्बनर जी को बोलने के लिए तो राखाल दास बनर जी ने साक्ष के अधार पर इसमें पहली बार भारते इतिहास में बताया कि गुप्त बंस में रामगुपत नामक भी कोई शासक हुआ है जिसका टाइम-फ्रेम समुद्र गुपत का बाद रखिएगा इसलिए उसको लिखियेगा मैंने यहां पर मेंचन कर दिया था तो वह जीत गया था ठीक है उसके बाद शकों को लेकर के यानि कि कुछ लोगों को लगता है कुछ ऐसे हिस्टोरियन है जिनको मानना यह है कि राम गुप्त की लड़ाई शकों के साथ नहीं हो करके कुशानों के साथ हुई थे लेकिन कौन को ने उनका नाम नगन्य है ठी कुछ का मनना है कि शक बंस के साथ लड़े थे यूद के स्थान की बात की जाए तो यूद के स्थान को लेकर के भी कंफ्यूजन है कंफ्यूजन नहीं बोलिए डिवेट है एक डिस्प्यूट है ठीक है कंफ्यूजन नहीं होता है डिस्प्यूट होता है माफ कीजेगा उसक दरसल कार्तिपूर नामक एक शहर की चर्चा की गई है जहां के बारे में बताया गया है कि वहां पर दरसल शको और रामगुप्ट के बीच में लड़ाई हुआ था रामगुप्त की पत्नी का नाम धूर्ब देवी थे आपको पता होगा रामगुप्त का बिरोध करने बाले कुछ हिस्टोरियन हुए जिन्होंने कहा कि नहीं नहीं ऐसा नहीं है राम गुप्त नामक कोई शासक नहीं हुआ था तो किसने कहा था कि राम गुप्त नामक शासक हुआ है तो पहले ब्यक्ति का नाम है राखाल दास बनर जी उन्होंने कहा था और किन्होंने कहा कि नहीं हु हुआ उनका नाम भी आप लिख लिए उनका नाम है बी ए अस्मीत एच सी राय चौधरी पूरा नाम है हेमचंद राय चौधरी रमेश चंद्र मजुमदार ठीक है इन लोगों का कहना है कि गुप्त काल में राम गुप्त नामक कोई भी शाशक नहीं हुआ ठीक है उसके लिए इन लोगों ने अपना लॉजिक भी दिया और इनका लॉजिक दरसल क्या है उसको भी आप लिख सकते हैं पहले कारण के तोर पे इन्हों ने बताया कि गुप्त अभिलेख यानि कि गुप्त काल के जो लेख मिलते हैं उसमें राम गुप्त का उलेख कहीं पर भी नहीं मिलत इस आधार पर इन्होंने कहा कि राम गुप्त नामक शाशक नहीं हुआ था उसके अलाबा राम गुप्त के स्वर्ण और रजत सिक्के नहीं मिलते हैं लेकिन आप गुप्त बंस के अन्य राजाओं को देखेंगे तो उनके सिक्के सोने के भी मिलते हैं और रजत के भी मिलते ह ठीक है लेकिन इसका कोई भी नहीं मिलता है उसके अलाबा तीसरे काउज के रूप में इन्होंने कहा कि चंद्र गुप्त अपने बड़े भाई की हत्या करता है और उसकी पत्नी के साथ विवाह करके गद्धी पर बैठ जाता है यह दरसल यह बात गुप्त बंस को शोभा नह गुप्त काल को और इस तरह के घटनाएं नहीं घट सकती है उसके पूप्त लेखों में चंद्र गुप्त को तत्त्परि ग्रहित कहा गया है और जिसका अर्थ है कि वह अपने पीता के द्वारा उत्राधिकारी चुना गया था यानि कि जब चंद्रगुप्त सेकें अपने पिता के द्वारा चुना गया था तो फिर राम गुप्त की हत्याव करके वह गद्धी पर क्यों बैठेगा तो इस तरह के तिन चार लॉजिक देते हैं दो तिन हिस्टोरियन बिये स्मित हिम चंदर राय चौधरी एंड रमेश चंदर मजुमदार तो देखिए यह मुखे काटने की कोशिश की है यह तो डिवेट की बाते हो गई एक दो पॉइंट और है उसको भी आप देख लीजिए उसके बाद एह लेक्चर खत्म करते हैं लास्ट का पॉइंट है गोयल साहब ठीक है गोयल नामक हिस्टोरियन ने कहा कि राम गुप्त अपने पीता के समय का माल梵ा कहा का प्रेस मद्ध प्रुध property US के इलाका मध्ध प्रदेश का इलाका है यानि के ने माना है कि वह मालवा राजिपाल रहा होगा यानि कि अधिर आप तो आप किताब को पढ़ते रहे बोर मत होए और 100% depend मत होए साथियों आपको पढ़ना होगा ठीक है चलिए फिर lecture को समाप्त करते हैं आप अपना अपनों का ख्याल रखिए और लोगों से प्यार करते रहे और आप नए साथियों को हमारे चैनल के साथ प्लीज जोड़िए क् कि उससे हमें motivation मिलता है एनरजी मिलता है तो काम करने में और मजा आता है फिर मिलेंगे अगले अपिशोड में तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए बाइबाय तेक्यर जाहिंद जय भारत